हम देख रहे हैं Daily Market Review. कैसा रहा Nifty और Bank Nifty का परफॉर्मेंस आज के दिन और क्या हो सकता है कल, हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर, अगर हम देखें आज का एक्शन तो एक bullish, bullish higher high higher low एक घंटे के टाइम फ्रेम पे Nifty कंटिन्यू बनाता जा रहा है। आज हम कंपेयर करेंगे Nifty का पूरा चार्ट स्टडी करने के पहले Bank Nifty का साथ में। अब हम लोग ये देख सकते हैं कि एक छोटा सा एक समझने की कोशिश करें हम तो Bank Nifty का मूवमेंट और Nifty का मूवमेंट में दोनों में कितना फर्क दिखता है। मतलब जो Bank Nifty है वो डाउन साइड रिएक्ट कर रही है और Nifty अप साइड रिएक्ट कर रही है, ये समझने की कोशिश करते हैं। हम लोग यहाँ पे एक देखें कि ये यहाँ पे एक हायर हाई हायर लोस बनाता हुआ Nifty ट्रेड कर रहा है और Bank Nifty का जो मूवमेंट है वो डाउन साइड में है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो एक प्रीवियस जो लो है उस लो को ब्रेक नहीं किया है Bank Nifty ने, मतलब एक पॉजिटिव, पॉजिटिवनेस बना हुआ है Bank Nifty के अंदर। यहाँ पे हम लोग ये चेक कर सकते हैं जो प्रीवियस लो है वो ब्रेक नहीं किया है और यहाँ पे Nifty higher high higher lows continue बनाता जा रहा है। अब यहाँ पे हम लोग देखें तो जो सबसे पहला आज एक रेजिस्टेंस लिया है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके जैसे ही Bank Nifty 39,500 का लेवल्स ब्रेक करती है, हम लोग देखेंगे कि Bank Nifty ने भी अपने एक हायर हाई बनाए और वापस वो अप ट्रेंडिंग मूव चालू कर देगा और 40,200 के लेवल्स तक हमको देखने के लिए मिलेगा Bank Nifty जल्द से जल्द, क्योंकि जो मूवमेंट है वो दोनों एक साथ ही चलेंगे, एक पैरेलल ही चलेंगे। और जब तक वो एक Bank Nifty साइडवेज चल रहा है, Nifty higher high higher high higher lows बना रहा है एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, Bank Nifty down side react कर रहा है, मतलब एक साइडवेज जोन में Nifty और Bank Nifty दोनों ट्रेड कर रहे हैं। मतलब हम लोग RSI को 60 और 40 के इन बिटवीन देखेंगे, मतलब हम लोग यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं कि RSI 60 और 40 ये दोनों के बीच में ही घूमता रहेगा। हम लोग यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं और यहाँ पे ये सेम, सेम चीज हमको देख, देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पे हम लोग ये चेक कर सकते हैं कि ये 60 और 40 के इन बिटवीन ही घूम रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे भी ये लेवल्स कंटिन्यू घूम रहे हैं, यहाँ से लेके इस लेवल तक। 60 के ऊपर भी नहीं जा रहा है RSI और 40 के नीचे भी नहीं जा रहा है, मतलब साइडवेज जोन में कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है। तो हम लोग को ये समझ में आता है कि ये साइडवेज जोन है और एक ब्रेकआउट, एक ब्रेकआउट जल्द से जल्द बनेगा, ऐसे प्राइस एक्शंस को देख के लग रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो Nifty है वो हायर हाई हायर लोस बना रहा है और मेन Bank Nifty भी उसी सिचुएशन में रिएक्ट करेगा, क्योंकि Bank Nifty ने अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं किया है। ऐसा देखने के लिए मिलता है हमको चार्ट्स पे। अब कोशिश करें हम लोग डेली चार्ट्स को समझने की कि डेली चार्ट्स में क्या हो रहा है। हम लोग बहुत बहुत डीपली कोशिश कर रहे हैं समझने की कि प्राइस एक्शन चार्ट्स पे चल क्या रहा है, जहां पे हम लोग ये समझने की कोशिश करें कि प्रोबेबिलिटी क्या है, कहाँ पे Nifty और Bank Nifty रिएक्ट कर सकता है। अब यहाँ पे हम लोग देखें तो एक वापस हायर लो स्टैब्लिश किया है डेली चार्ट्स में, कंटिन्यू यहाँ पे एक हायर लो स्टैब्लिश किया, एक अप ट्रेंडिंग मूव है। अब जब तक 18,340 के लेवल को ब्रेक नहीं करेगा, एक नया हायर हाई नहीं बनेगा और इसकी पूरे चांसेस है कि यहाँ पे एक हायर हाई स्टैब्लिश करे डेली चार्ट्स में Nifty. बात करें वीकली चार्ट्स में, तो वीकली चार्ट्स में एक देखें तो हायर हाई स्टैब्लिश किया है, यहाँ पे देखें तो 60 के ऊपर है Nifty RSI में, और एक अच्छी तरीके से हायर हाई स्टैब्लिश किया है इस कैंडल के वजह से हम लोग ये कह रहे हैं। और ये स्टैब्लिश किया है बड़े टाइम फ्रेम पे, वीकली टाइम फ्रेम पे, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि डेली टाइम फ्रेम भी उसी तरीके से रिएक्ट करेगा। बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे, तो मंथली चार्ट पे इस मंथ में अभी तक three forty point, three forty five point plus है Nifty. बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty देखें तो हायर हाई हायर लोस की तरह एक लोअर हाई लोअर लोस बना रहा है, मगर ये जो प्रीवियस लो है, जो स्ट्रॉन्ग एक लो है, उसको अभी तक ब्रेक नहीं किया, तो एक पॉजिटिवनेस बना हुआ है आर्ली कैंडल्स पे। डेली टाइम फ्रेम की बात करें तो डेली टाइम फ्रेम पे थोड़ा सा वीकनेस हमको दिख रहा है। क्यों? क्योंकि हर एक, हर एक कैंडल लोअर लोज और लोअर लाई लोअर हाइज बना रहा है। यहाँ पे देखिए ये कैंडल, ये कैंडल ने लो बनाया, इस कैंडल ने लो बनाया, तो हम लोग ये देख सकते हैं कि लोअर लोज बनाता जा रहा है। और बात करें वीकली चार्ट्स में, तो वीकली चार्ट्स में इस वीक में नेगेटिविटी दर्शा रहा है। यहाँ पर ये देख सकते हैं, मगर ये नेगेटिविटी दर्शाने के साथ साथ एक साइडवेज जोन में ही ट्रेड कर रहा है। जो ये इस कैंडल का जो लो है 38,400 का, वो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर वो ब्रेक होता है तो हम लोग Bank Nifty को नीचे जाता हुआ देख सकते हैं। मंथली चार्ट की बात करें तो मंथली चार्ट में अभी तक Bank Nifty 92 पॉइंट ही सिर्फ माइनस है। अब देखते हैं ईएमएस पे क्या कर रहा है। ईएमएस पे देखें डेली चार्ट्स में Nifty, तो आज ये फाइव एम के ऊपर आता हुआ हमको दिखा बहुत दिन के बाद। एक अच्छा संकेत है ये, Nifty फाइव एम के ऊपर ट्रेड कर रहा है अपने 5 दिन के Moving Average के ऊपर। डेली वीकली चार्ट में फाइव एम के ऊपर है और मंथली चार्ट में फाइव एम के ऊपर है। बात करें हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे Bank Nifty की, तो Bank Nifty फाइव एम के नीचे ट्रेड कर रहा है। बात करें वीकली चार्ट पे तो वीकली चार्ट पे भी फाइव एम के नीचे ट्रेड कर रहा है। और बात करें हम लोग मंथली चार्ट पे, तो मंथली चार्ट पे Bank Nifty फाइव एम के ऊपर एक पॉजिटिव संकेत है। ओवरऑल देखें तो Nifty और Bank Nifty दोनों पॉजिटिव हैं अभी भी। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखें तो एक पॉजिटिव रिएक्ट कर रहा है Nifty और नेगेटिव रिएक्ट कर रहा है Bank Nifty, मगर दोनों जब तक इस तरीके से का रिएक्शन होगा एक साइडवेज मार्केट बना होगा। पर ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि बड़ा टाइम फ्रेम Nifty और Bank Nifty का वो पॉजिटिव है तो छोटा टाइम फ्रेम भी जल्द से जल्द पॉजिटिव होगा। अब बात करते हैं एनएसई की साइड पे क्या रहा आज, बायर कहाँ रहे, कहाँ पे बाइंग हुई, कौन से कंपनी में ज़्यादा वैल्यूएशन की ट्रेड हुई। तो देखिए तो आज 27 पॉइंट माइनस रहा Nifty, 22 कंपनियां प्लस रही, 27 कंपनियां माइनस रही और एक कंपनी अनचेंज रही। बढ़ने वाले शेयर्स में UPL, Bharti Airtel, Mahindra and Mahindra, Britannia, Reliance industry रहे। भारती एयरटेल का केस स्टडी जरूर आपको देखना चाहिए Thakur Capital YouTube चैनल पे, जो हमने कवर की थी और बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर किया। पूरा टेलीकम्युनि-, टेलीकम्युनिकेशन जो सेक्टर है उसको कवर करने की हमने कोशिश की, तो ज़रूर आप देखना, आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करें आज नेगेटिविटी की तो Hindalco, IndusInd bank, Tata steel, coal India और जेएसडब्ल्यू स्टील गिरने वाले शेयर्स में रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो नायका का आज लिस्टिंग काफ़ी शानदार और बढ़िया रहा। तो नायका आज सबसे ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई, Mahindra and Mahindra, Tata steel, Tata motor और रिलायंस में सबसे ज़्यादा वैल्यू की ट्रेड हुई। क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, BHEL, bank of Baroda, SAIL, ये सब में अब सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।